आज पूरे देश में महाशिवरात्रि का महापर्व पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। ऐसे में भोर से ही शिवालयों के बाहर श्रद्धालुओं और शिव भक्तों की लंबी लंबी कतारें देखी जा रही है। सुबह से ही शिवालयों में घंटे घड़ियालों की आवाजों के बीच श्रद्धालुओं और शिव भक्तों द्वारा पूजा अर्चना की जा रही है। ऐसे में किस तरह से भगवान शिव की पूजा आराधना करें, भगवान शिव कैसे प्रसन्न होंगे या महाशिवरात्रि के व्रत में कौन से कार्य करने से बचना चाहिए, देखिए हमारे संवाददाता की खास बातचीत दुधेश्वर नाथ मंदिर के महंत नारायण गिरी जी से।
हाँ, मैं जी दुधेश्वर नाथ मंदिर को लेकर क्या क्या तैयारियाँ हो चुकी हैं? कल शिवरात्रि है।
दुधेश्वर नाथ मंदिर में हम लोग पंद्रह दिन से जो इधर लगे हुए हैं। हमने तैयारी किया है कि जो भी भगत आए हैं भगवान का दुधेश्वर का जल अभिषेक करे, पूजा करे, उसके बाद में उसको कुछ कुट्टू का प्रसाद पकौड़ी वगैरह मिले, वो उसके प्रबंध किया है। जो आते हैं भगत लोग शांतिपूर्वक जलाभिषेक करके जा सके। और कोरोना का तीन साल के काल था तो उसमें बहुत लोग नहीं आ पाए थे, तो इस बार भी काफ़ी लोग आने का संख्या में भाव, लोगों में अंदर भाव भी है और निश्चित रूप से ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है दर्शन करने के लिए आएंगे। तो हमने पूरा प्रशासन को भी कहा है और कुछ नगर निगम से गंगा जल वगैरह की व्यवस्था बनाई है। तो सभी प्रबंध जो है हम लोग किया है। आज रात को ही बारह बजे से ही यहाँ पर जलाभिषेक प्रारंभ हो जाएगा और यहाँ शिव बारात वगैरह भी निकलेगी, तो वो भी आज ही नौ बजे से निकलेगी। तो ये आज ही से हमारा जो है अट्ठाईस और एक मार्च, ये दो दिन का हम लोग शिवरात्रि जो है हम हर साल मनाते हैं, तो आज से हमारा प्रारंभ हो जाएगा जी।
अच्छा, अगर शिवरात्रि को लेकर बात करें तो शिवरात्रि की क्या खासियत है और किस तरह से लोगों को इसको मनाना चाहिए?
विशेष रूप से ये जो शिवरात्रि है इसको भगवान को के भाई हमारा जितने भी प्रकार का कष्ट है उनको निवारण करने के लिए शिव का शिव समस्त जीवों को कल्याण करने के लिए होते हैं। तो जो दूध है, दही है, पंचामृत है, बेलपत्र है, धतूरा है कि सर्व सर्वसुगंधि लेपित लिंगम पंकजा शोभित लिंगम, सब प्रकारों के वस्तुओं को अर्पित करके भगवान को प्रसन्न करने के लिए महाशिवरात्रि का पर्व है। भगवान शिव का विवाह महोत्सव भी है और शिव भगवान इस लिंग के रूप में प्रकट हुए थे, तो इस रूप में जो है वो विशेष रूप से मनाया जाता है।